हलो फ्रेंड आज के इस वीडियो में आपको यह बताने जालों कि कैसे आप अपने लावा युओतs 3 Pro Android मुवाल disporn में आप अपने Bluetooth की keeps stopping problems को आप सौल्व कैसे कर सकते हैं आज के इस वीडियों में आपको रिटेल में जान करीते ने वालों तो चलिए आप वीडियो को में स्टार्ट कर लेते हैं देगी दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि जब भी हम अपने मुवैल फून के ब्लुटूथ को किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ जब कनेक्ट करते हैं तो वो हमारे ब्लुटूथ के प देख लेना है इससे भी यह ब्लुटूथ की कीप सी स्टॉपिंग की प्रॉलम सॉल्व हो जाती है अब दोस्तों आपको अगला प्रोसेस यहां पर करना है कि आपको जो अपने मुवैल फून का सॉफ्ट्वेर एक बार चेक करना है कि वह अपडेट है या नहीं है दोस्तो आपको नीचे सिस्टम अपडेट पर टाप करना है तो आपको इस वाले पेज पर कोई भी अपडेट का बटन दिखाई देता है तो उसे टाप करके अपने फोन का सॉफ्ट्वेर अपडेट कर लेना है जिससे आपके ब्लुटूथ की की स्टॉपिंग की प्रॉलम सॉल्व और दौस्तों अगला काम है कि आपको अपने मुवाइल फोन के एपेज सेटिंग को रिसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है इसमें आपको सबसे उपर यह नेटवर्क एन इंटरनेट पर टाप करना है इसके अंदर आपको नीचे की साइड आना है ठीक ह इस तरह किसे आपको फोन की एपीन सेटिंग को रिसेट करना है, जिससे आपके Bluetooth की कीप सी स्टॉपिंग की प्रॉलम सॉल्व हो जाएगी। तो आपको फोन की नेटवरक सेटिंग को रिसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पीज ओफन करने की इसमें आपको नीचे सिष्टम पे टाप करना है group यहाँ, तोड़ी देर में लिखा हो आजएगा यह देखे सेटिंग। इस तरह किसे फोन की नेटवर्क सेटिंग को रिसेट करना है जिससे आपके ब्लुटूथ की कीप से स्टॉपिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी ठीक है अब दोस्तों अगला काम यह करना है कि फोन को रिस्टार्ट करना है इसके लिए फोन के साइड वाला पॉर बटन अब दोस्तों अगला प्रोसर्स यह करना है कि आपको अपने मोवलाट फोन को तब करना है, जब मेरे बताय हुए पिहले प्रोसस अगर कोई भी काम नहीं करते है तब आपको फोन को रिसेट करना है, पोन को रिसेट करने के पाडाए और आप आप सेटिंग पेज ओpen करिए solve हो जाएगी लेकिन आपको phone को reset करने से पहले दो बातों को ध्यान रखना है पहली बात ध्यान रखना है आपके phone में जितना भी data सारा data आप किसी दूसरे phone में transfer कर लीजिए या उसका backup ले लीजिए दूसरी बात ध्यान रखने है आपके phone की Gmail आईडिया और उसका password आपको पहले से note करके रखना है तो यह दो काम आपको पहले करने है उसके बात phone को reset करने है तो दोस्तों इस वीडियो मेरे बताया है वह सारे process आपको यूज़ करने है इससे आपके Bluetooth की keep stopping की problem जो है वो solve हो देगी ठीक है